नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, रोज़ की तरह हम आज फिर लेकर आए हैं nifty और banknifty पर ट्रेड सेटअप और तीन stocks जो कल आपको खूब प्रॉफिट लाकर देंगे। तो सबसे पहले हम उन stocks को स्टडी करेंगे जो हमने आज के लिए बताए थे। तो सबसे पहला स्टॉक है एच सी एल टेक, जो आज के पूरे शेयर बाज़ार का हीरो रहा। तो वो हमने कल ही दे दिया था आपको, और वो भी कहा था कि अगर 870 के पास मिले तो बाय करना, सॉरी 865 के पास मिले तो बाय करना, और ऊपर हमें इसमें लगभग 906 के टारगेट मिले, 906 हाई लगाया। तो इस तरह से इसमें हमें, हमें लगभग 45 से 50 पॉइंट सीधे सीधे मिले। उसके बाद जो अगला स्टॉक हमने दिया था वो था सिप्ला। सिप्ला भी हमने कहा था कि अगर 813 के ऊपर मिले तो बाय करना है, तो इसने भी आज हाई लगाया eight two zero seven eight two zero का तकरीबन। तो इस तरह से इसने भी हमें 7 से 8 पॉइंट दिए। उसके बाद माइंडट्री दिया था। माइंडट्री हमने कहा था कि 1574 के पास जहाँ भी मिले बाय करना, और ऊपर का हाई इसने लगाया 1596, तो इसमें भी हमें लगभग 20 से 25 पॉइंट मिले। तो इस तरह से टोटल इन तीन स्टॉक से जो हमने कल बताए थे लगभग अस्सी, 70 से 80 पॉइंट इससे प्रॉफिट हुआ। दो स्टॉक हमने फ्री TELEGRAM CHANNEL में बताए थे सुबह ही मार्केट खुलने से पहले। एक तो बताया था रिलायंस कि रिलायंस को बाय कीजिए, वो भी कहा था कि double two three eight, double two three two के पास लेना है, तो वहीं से बाय करना है। और ऊपर इसने हाई लगाया तकरीबन डबल टू एट फाइव, जिससे तकरीबन सीधा सीधा हमें इसमें 50 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। और दूसरा हमने स्टॉक बताया था भारती एयरटेल। भारती एयरटेल को हमें, हमने 420 के पास बताया था बाय करने के लिए, तो 427 हाई लगाया, तो इसमें भी 7 पॉइंट का सत्तावन पॉइंट और जोड़ लीजिए, तो इसमें हमें कुल इन 5 स्टॉक से ही लगभग डेढ़ सौ पॉइंट का, डेढ़ सौ पौने दो सौ पॉइंट, वन फाइव ज़ीरो से वन सेवन फाइव पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ। तो कल nifty में हमने कहा था कि अगर ग्यारह नौ सौ के पास आए, डबल नाइन ज़ीरो के पास आए, तो उसे double one nine double zero के पास आए तो वहाँ पे हमने double one nine double zero की कॉल लेनी है, और टारगेट हमने बताया था ग्यारह नौ सौ पचास, पर इसमें आज nifty एक सीधी ग्यारह नौ सौ सतासी तक गई, इलेवन नाइन एट सेवन तक गई। और अगर हमारे लेवल्स के अकॉर्डिंग भी अगर किसी व्यूअर ने ट्रेड किया है तो इलेवन नाइन सेवन टू के पास प्रॉफिट बुक किया होगा। तो इस तरह से सीधे सीधे सेवेंटी टू पॉइंट इसमें से भी प्रॉफिट हुआ। उसके बाद जो कल के लिए स्टॉक हम लेकर आए हैं वो आपके लिए वो है H C L tech. H C L tech में मोमेंटम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, फ्राइडे को रिजल्ट है, रिजल्ट अभी दूर है। तो अगर ये कल स्टॉक हमें 884 के पास मिले तो बहुत अच्छा, और 884 का स्टॉप लॉस लगा देना है। अगर 913 के पार मिले तो 913 का स्टॉप लॉस लगा के 913 के पास ही बाय कर लेना है और ऊपर का टारगेट रहेगा 948। और अगर 948 भी क्रॉस कर दिया तो ब्लू ओपन स्काई है, जिसका मतलब कोई ये होता है कि आगे कोई रेजिस्टेंस नहीं है और सीधा खुले आम ये घोड़े की तरह दौड़ेगा ये स्टॉक। तो एच सी एल टेक ये कल के लिए फिर से हम रिकमेंड करते हैं। उसके बाद Banknifty देखिए, Banknifty आज पूरी तरह कंफ्यूज रही, वहीं इंटरेस्ट और इंटरेस्ट का मामला, और कोर्ट में आज सुनवाई थी, पहले 10 बजे थी, 12 बजे थी, फिर उसे टाला गया 2 बजे तक, फिर 2 बजे आने के बाद जैसे ही 2 बजने वाले थे तो फिर कहा गया कि कल होगा फैसला। तो ये आज सारा दिन 200 डेमा और 200 एमा के बीच में ही घूमती रही। जो आप नीचे लाइन देख रहे हैं, ये देखिए, जो नीचे लाइन देख रहे हैं वो है 200 एमा, ये है 200 डेमा। तो 200 डेमा से 200, 200 एमा ने इसे नीचे गिरने नहीं दिया और 200 डेमा ने इसे ऊपर जाने नहीं दिया। तो कल के लिए ट्रेड क्लियर है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है कि अगर 23699 के ऊपर मार्केट जाए, Banknifty जाए, तो Banknifty को बाय कीजिए 23699 के स्टॉप लॉस के साथ ही, क्योंकि यहीं पर 200 डेमा है। तो ऊपर के टारगेट रहेंगे 23853, 23962, 24136 और 24348। नीचे की ओर अगर इसने 23486 को तोड़ दिया तो फिर Banknifty को सेल करना चाहिए। टारगेट रहेंगे 23343, 23152 और लास्ट 23085। तो ये है Banknifty का ट्रेड सेटअप कल के लिए। तो उसके बाद रिलायंस, रिलायंस में अगर डबल टू एट नाइन के ऊपर अगर हमें मिले और डबल टू एट नाइन का ही स्टॉप लॉस लगाना है तो कल के जो टारगेट रहेंगे वो रहेंगे double two double nine, two three one four, two double three eight और टू थ्री डबल फाइव। रिलायंस में एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम बना हुआ है और इसमें अब ऐसा लगता है कि ये ऊपर टू फोर डबल ज़ीरो तक को छू सकता है। तो उसके आगे पुट कॉल रेशियो देखें तो वन पॉइंट फोर वन है, मतलब कल जितनी थी उतनी है। तो ये एक अच्छी बात है कि ये 1.5 के नीचे है, तो इससे nifty को ऊपर जाने के संकेत मिलते हैं। दूसरा, अगर वर्ल्ड मार्केट देखें तो dow future 120 पॉइंट माइनस है, बल्कि हैंगसेंग और निकई मतलब एशियन मार्केट सारी प्लस है और इवन सिंगापुर nifty इस समय भी ग्यारह नौ सौ चालीस पर है। तो इससे nifty को ऊपर जाने की संकेत है। और अगर ऑप्शन चेन देखें तो जैसी हालत कल थी आज काफ़ी सुधर गई है। वो क्यों कि ग्यारह पाँच सौ ग्यारह पाँच सौ पर जो कॉल राइटर था, पुट राइटर था सॉरी, वो हो गया है माइनस, वहाँ से निकल के ये आ गया है ग्यारह छः सौ पर, जो कि कल कम था, आज तकरीबन फाइव लाख पुट राइटर और ऐड हो गया। और सबसे ज़्यादा अगर पुट राइटिंग देखें तो वो हुई है यहाँ पर इलेवन एट डबल ज़ीरो पर। तो इलेवन एट डबल ज़ीरो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कल के लिए बन चुका है। तो इलेवन एट डबल ज़ीरो से इलेवन नाइन डबल ज़ीरो तक एक सपोर्ट है जो सपोर्ट का काम करेगी। और कल भी मैंने बताया था कि जैसे ही इलेवन सेवन सेवन एट आएगा तो वहाँ पर जाकर मार्केट रुकेगी। तो इलेवन सेवन सेवन एट से फिर से यू टर्न लेगी nifty और फिर से ऊपर की ओर जाएगी। और ऊपर की ओर जो रेजिस्टेंस बना हुआ है वो बारह हज़ार पर ही है। और सबसे ज़्यादा अगर कॉल राइटर ऐड हो रहा है तो वो हो रहा है बारह दो सौ पचास। उसका भी रीज़न आपको मैंने कल बताया था कि ट्वेल्व टू फाइव ज़ीरो पर सबसे ज़्यादा कॉल राइटर का ऐड होने का कारण ये है कि one double two five zero पर सबसे वहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जो इसे रोकेगा nifty को ऊपर जाने पर। तो बारह दो सौ पचास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है ऊपर की ओर, और पहले उससे जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जो खड़ा है one two zero four eight पर, पहले तो उसे क्रॉस करना मुश्किल है, फिर one two one double zero पर भी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, और अगर वो क्रॉस हुआ तो फिर one one two one five six मतलब बारह एक सौ छप्पन पर रेजिस्टेंस है, उसके बाद बारह एक सौ छप्पन के बाद बाद बारह दो सौ पचास, इन इस सारे एरिए में काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। वो क्यों है? क्योंकि जो पहले कोविड नाइन्टीन से पहले जो मार्केट थी वो यहीं पर बार बार इन लेवल्स पर रुक रही थी। ये वही लेवल है जो बार बार बोले जा रहे हैं। तो इन लेवल्स पर तो फिर से लग रहा है कि फिर से मार्केट रुकती चली जाएगी। पर एक बार अगर बारह चार सौ जब तक क्लियर नहीं होता तब तक ब्रेकआउट ज़बरदस्त नहीं आता। तो इससे पहले ये सभी एक तरह से मार्केट चाहेगी एक डिप मारे nifty नीचे की ओर, और जैसे ही one two seven seven eight आएगा तो एक बाइंग आएगी जो फिर इसे one two zero four eight को भी तोड़ देगी, one two one double zero को भी तोड़ेगी और one two two five zero को भी तोड़ेगी। पर एक डिप आना ज़रूरी है। तो कल के लिए जो ट्रेड सेटअप है वो है कल क्या करना है, अगर इलेवन नाइन डबल ज़ीरो के पास nifty मिले तो nifty को बाय करना है, कॉल लेनी है। टारगेट रहेंगे nine four seven, nine seven two, twelve zero zero two और ट्वेल्व ज़ीरो फोर एट, ये जो लास्ट टारगेट है। उसके बाद अगर इलेवन एट डबल फाइव के नीचे nifty जाए तब पुट लेनी है, इलेवन नाइन डबल ज़ीरो की पुट लेनी है। और मार्केट को अगर जैसे ही इलेवन सेवन सेवन एट के पास आए फिर से इलेवन एट डबल ज़ीरो की कॉल लेनी है, फिर टारगेट हमारा रहेगा eleven eight five zero, eleven nine double zero, eleven nine one five और ये जो टारगेट सारे आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरह से ये है हमारा कल का ट्रेड सेटअप। उसके बाद जो तीसरा स्टॉक हम आपके लिए लेकर आए हैं वो है शक्ति पंप। शक्ति पंप के रिज़ल्ट अच्छे आने वाले हैं, ऐसा लग रहा है कि रिज़ल्ट अच्छे आएंगे और फ्राइडे को इसके रिज़ल्ट हैं, तो इसे देखते हुए हम इसे चुनकर लाए हैं। तो शक्ति पंप को टू फोर सेवन के ऊपर बाय करना है और टारगेट रहेंगे two double eight, three zero six और थ्री टू सेवन और टू फोर सेवन का एक स्टॉप लॉस भी लगाना है। हमारे कई व्यूअर्स डिमांड कर रहे थे कि कुछ छोटा स्टॉक लेकर आइए, तो वो छोटा स्टॉक इसलिए हम ये वाला शक्ति पंप लेकर आए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर किसी ने फ्री चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे टेलीग्राम फ्री चैनल का हमारा लिंक है, वहाँ से क्लिक कीजिए और हमारे फ्री चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पर हम डेली और भी मार्केट के दौरान और या मार्केट के पहले और भी अच्छे अच्छे stocks हम आपको बताते हैं। तो फ्रेंड्स, थैंक यू, शुक्रिया।